दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Farming Knowledge पर। जैसा कि आपको पता है, Farming Knowledge चैनल पर मैं आपके लिए बहुत ही उपयोगी वीडियो देते रहता हूँ, जिससे आपके ज्ञान में वृद्धि हो और आप मछली के साथ साथ अनेक तरह का व्यवसाय कर पाएँ। हर तरह का वीडियो मैं कोशिश करता हूँ, सिर्फ मछली पालन ही नहीं, बकरी पालन, मुर्गा मुर्गी पालन, ये सब आप करते रहें दोस्तों, तो आप अपने आमदनी को बहुत अच्छे तरह से बढ़ा सकते हैं दोस्तों। इसी क्रम में आज हम आपके लिए एक नया टॉपिक, एक अलग टॉपिक लेकर के आए हैं। जैसे इससे पहले हम ज़्यादातर वीडियो मछली पालन का आपको देते थे, कुछ बत्तख पालन के बारे में भी हम आपको जानकारी दिए हैं, कुछ मवेशी पालन के साथ साथ मछली पालन का जानकारी दिए हैं। इसी क्रम में हम थोड़ा टॉपिक बदलते हुए आज एक नया बिजनेस आइडिया, बहुत ही बेहतरीन बिजनेस आइडिया जिसमें बहुत ही प्रॉफिट होने वाला है। भारत देश में यह बहुत दिनों से लोग इसको करते आ रहे हैं, बहुत प्रॉफिट का काम है। जो लोग भी किसानी करते हैं, किसान हैं, गांव में रहते हैं, इस बिजनेस को बड़े ही आराम से करके लाखों रुपया कमाते हैं दोस्तों। तो अगर आप भी अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं दोस्तों, तो आज हम आपके लिए बहुत ही सुपर हिट बिजनेस आइडिया के बारे में बताने जा रहे हैं। उस बिजनेस बिजनेस आइडिया का नाम है बकरी पालन व्यवसाय दोस्तों, या गोट पालन, Goat Farming आप इसको कह सकते हैं दोस्तों। दोस्तों आप इस व्यवसाय को करके महीने में दो लाख रुपया बहुत ही आराम से कमा सकते हैं दोस्तों। तो क्यों ना आप जिस तरह से मछली का पालन करते हैं, आप बकरी का भी व्यवसाय करें, बकरी फार्मिंग करें, Goat Farming करें। बड़े ही आराम से आप जब घर पर रह के मछली पालन का व्यवसाय करते हैं, बगल में साइड में आप बकरी पालन का भी व्यवसाय शुरू कर दें, महीने में उससे भी आपको दो लाख रुपए तक की आमदनी होगा। या सिर्फ आप मछली पालन नहीं भी करते हैं तो सिर्फ बकरी पालन करके भी आप अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। जिन भाइयों को यह वीडियो पसंद पड़े वह लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों Goat Farming यानी कि बकरी पालन व्यवसाय के बारे में। बकरी पालन व्यवसाय योजना एक बहुत ही लाभकारी योजना है दोस्तों। अपने आप अपने देश में यानी कि भारत देश के लोग बकरी पालन करके मोटी रकम कमा रहे हैं दोस्तों। हो सकता है आपको जानकारी हो, आपके आसपास के लोग भी यह व्यवसाय कर रहे हो, इस व्यवसाय से जुड़े हुए हो, तो आप भी उनसे भी कुछ सीख करके, कुछ मेरे वीडियो देख करके आप भी इस व्यवसाय को शुरू कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों इस बिज़नेस को आप घर बैठे लाखों कमा सकते हैं। इस बिज़नेस के माध्यम से आपको कहीं बाहर जाने की काम नहीं है। जैसे देहात के लोग जो भी देहात में रहते हैं वे बम्बे दिल्ली जाते हैं कमाने, और कितना कमा करके आते हैं आपको पता ही होगा।
और रह गया कि पूंजी का, हो सकता है आप लोगों के पास पूंजी का अभाव हो तो सरकार लोन देती है। नाबार्ड के माध्यम से भी इस व्यवसाय को करने के लिए बहुत सारा पैसा मिलता है और उसमें सब्सिडी भी बहुत ज़्यादा है, उसके विषय में हम आगे आपको बताएंगे दोस्तों। तो हम बता रहे थे कि आपको घर बैठे इस व्यवसाय को करने का ज़रूरत है। आप अपने परिवार का भी देखभाल कर सकते हैं, परिवार से आपको दूर नहीं जाना पड़ेगा, घर में रह के आप इस व्यवसाय को कर सकते हैं दोस्तों। आपको कहीं बाहर जाने की आवश्यकता नहीं है। तो यह बिजनेस आइडिया आपके लिए बहुत ज़रूरी है। बकरी पालन, Goat Farming आराम से कर सकते हैं आप, और आप अपने देश यानी भारत देश की अर्थव्यवस्था को भी सुधारने में अपना योगदान दे सकते हैं। बकरी पालन ग्रामीण अर्थव्यवस्था की रीढ़ है दोस्तों। बहुत सारे लोग इस व्यवसाय से जुड़े हुए हैं और इस पालन, बकरी पालन को हम ग्रामीण अर्थव्यवस्था की रीढ़ मानते हैं दोस्तों। बकरी पालन से दोस्तों अनेकों फायदे हैं। जैसे एक नंबर में इसका दूध, दूध तो कम निकलता है बकरियों से दोस्तों, गाय के बनिस्पत या भैंस के बनिस्पत, लेकिन इसका दूध काफ़ी महंगा मिलता है, काफ़ी महंगा बिकता है। इसका दूध तो मिलता ही नहीं है, जिसका कारण है कि इसका दूध बहुत ही महंगा रहता है। अब रह गया दूसरा फ़ायदा दोस्तों, इसका मांस। आप कहीं से भी वीडियो देख रहे होंगे, कहीं के रहने वाले होंगे, हम समझते हैं कि 800 से हज़ार रुपये किलो तक इसका मांस ज़रूर मिल रहा होगा। हो सकता है देहात में 600-700 रुपये किलो हो, लेकिन जैसे ही आप टाउन में जाएंगे हज़ार रुपये के आसपास इसके मांस का रेट होगा दोस्तों। बकरी पालन व्यवसाय शुरू करना बहुत ही आसान है। अगर आपके पास पैसों की कमी है, पैसों की दिक्कत है, तो आपको सरकार इसके लिए लोन देती है। और मान लीजिए कि आपको एक लाख रुपया लोन मिलता है तो 90% यानी एक लाख का 90% यानी कि नब्बे हज़ार रुपया आपको माफ़ हो जाता है, सब्सिडी के रूप में मिलता है। सिर्फ आपको दस हज़ार रुपया ही आपको बैंक को लौटाना पड़ता है दोस्तों। दोस्तों प्रत्येक राज्य सरकार इस व्यवसाय को करने के लिए वही जैसा कि हम बताएं नब्बे प्रतिशत तक लोन पर आपको सब्सिडी यानी कि अनुदान देती है। वहीं भारत सरकार की बात करें तो पशुपालन के लिए पैंतीस प्रतिशत तक सब्सिडी देती है आपका भारत सरकार यानी कि केंद्र सरकार दोस्तों। यदि आपके पास पैसा नहीं है तो आप बैंक से लोन ले सकते हैं और अपना व्यवसाय आरंभ कर सकते हैं, बड़े ही आराम से इस व्यवसाय को शुरू करते हैं। इसमें अब चलिए हम कुछ खर्च किस किस चीज़ पर आपको खर्च आने वाला है दोस्तों, उसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। इस व्यवसाय को यानी कि Goat Farming को शुरू करने के लिए दोस्तों आपको चारे की व्यवस्था करना पड़ेगा, ताज़े पानी का व्यवस्था करना पड़ेगा दोस्तों, एक दो आदमी आपको रखना पड़ेगा उसकी देखभाल के लिए। उसके बाद कुछ आपको पता कर लेना पड़ेगा, कुछ डॉक्टर लोगों के संपर्क में रहना पड़ेगा। उसके बाद आपको कुछ दवा की दुकान, दवा कुछ खरीद करके भी रखना पड़ेगा। इसके लिए हो सकता है बकरियां कभी कभार बीमार हो जाए, आपके पास दवा रहेगा तो आप खुद से भी उसको दवा दे करके ठीक कर सकते हैं दोस्तों।
और बाज़ार तो हर जगह, अब इसके मीट को बेचने के लिए बाज़ार चाहिए होगा, तो जैसा हम समझते हैं इसका बाज़ार हर जगह उपलब्ध है। आपके दरवाजे पर से लोग इसको ख़रीद करके ले जाते हैं दोस्तों। बकरी के खस, खस्सी के मीट बेचने के लिए आपको कहीं बाज़ार ढूँढने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों, हर जगह इसका बाज़ार उपलब्ध है। तो आप बेहिचक इस व्यवसाय को शुरू कर सकते हैं, अपना मुनाफा को बढ़ा सकते हैं दोस्तों। अब हम आपको कमाई के बारे में बताते हैं कि बकरी पालन व्यवसाय में इसके दूध तथा मांस से आपको मोटी कमाई होती है। इसके दूध का मार्केट में बहुत डिमांड है और मांस वही जैसा कि हम पहले ही बता चुके हैं, आठ सौ रुपये किलो से लेकर के एक हज़ार रुपये किलो तक बिकता है दोस्तों। दोस्तों, बकरी पालन व्यवसाय कोई नया व्यवसाय नहीं है। इसे लोग प्राचीन काल से यानी बहुत पहले से, भारत देश के लोग बहुत पहले से इस व्यवसाय को करते आ रहे हैं दोस्तों। तो आप भी शुरू कर सकते हैं इसको। तो दोस्तों, आप अवश्य शुरू कीजिए इस व्यवसाय को, यह बहुत ही मुनाफे का व्यवसाय है दोस्तों। अगर आप 18 मादा बकरी यानी कि 18 फीमेल बकरी का पालन करते हैं तो आपको दो लाख रुपए से ऊपर यानी दो लाख सोलह हज़ार रुपये की कमाई हो सकती है दोस्तों। वहीं आप मेल यानी कि नर बकरी का आप, जिसको हम खस्सी भी कहते हैं, नर बकरी का पालन यानी खस्सी का पालन करते हैं तो आपको एक लाख अंठानवे हज़ार रुपये तक की कमाई होगा दोस्तों। तो हम आशा करते हैं दोस्तों कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। छोटा सा वीडियो है, आप इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जैसे हम बताए हैं, आप कोई भी व्यवसाय छोटा नहीं होता है, आप शुरू कीजिए, बहुत अच्छी कमाई होने वाला है आपको दोस्तों। अगर आप ग्रामीण हैं, गांव में रहते हैं तो इस व्यवसाय को शुरू कर अपने जीविका जीविका को बहुत ही आराम से आप चला सकते हैं बंधुओं। ठीक है, धन्यवाद।